परिचाए शाम और राम अपने चाचा जी के फार्म हाउस पर हैं वे पेड़ के आसपास खेल रहे हैं वे पेड़ पर लगे पके अमरूदों को देख कर खुश हैं क्या हम कुछ अमरूद खा सकते हैं चाचा जी? बिल्कुल बेटा, मैं तुम दोनों के लिए अमरूद लाता हूँ हम, ये कितने स्वादेश्ट है शाम उस पक्षी को देखो यहां तक की पक्षी भी पके हुए अमरूदों का आनंद ले रहे हैं हां, जन्तू पौधों से अनेक वस्तूएं जैसे फल, छाया, ऑक्सीजन आदी प्राप्त करते हैं बच्चों, लेकिन क्या तुम जालते हो कि जन्तू भी पौधों को अनेक वस्तूएं देते हैं? सच में चाचा जी, किन्तु वो कैसे? चाचा जी, किर्पिया इसके विशे में हमें और अधिक बताएं तो ठीक है, आओ, मैं तुम्हें सजी वस्तूएं की एक दूसरे पर निर्भरता के विशे में विस्तार से बताता हूँ आओ सीखें पौधों और जन्तों की एक दूसरे पर निर्भरता का वर्डन करना वनों के टकटाव से हुने वाले दुष परिनामों की चर्चा करना वन और वन ने चीवन सुरक्षा की चर्चा करना क्या पौधे जन्तुओं पर निर्भर होते हैं? पौधों से जन्तुओं को भोजन, अक्सीजन और आश्रे प्राप्त होता है क्या वेज के बदले में पौधों को कुछ देते हैं? हाँ, पौधों को अपना भोजन बनाने के लिए कार्बन डायोकसाइट की अविशक्ता होती है जब जन्तु सांस बाहर छोडते हैं तो वे कार्बन डायोकसाइट निकालते हैं जो कि पौधों को प्रकाश संशिलेशन की प्रक्रिया द्वारा उनका भोजन बनाने में सहायता करती है। बीज प्राकीडन द्वारा अपने बीजूं के विकास के लिए पौधे पून रूप से जन्तूं पर निर्भर रहते हैं। क्या आप जानते हैं? कैसे? फूलों से मकरंद चूसने के लिए जबने कीट, मक्हियां और तितलियां उनके उपर बैठते हैं, तो उनके पराकण, उनके पैरों के निचले भाग से चिपक जाते हैं। जब वे एक फूल से दूसरे फूल पर जाते हैं, तो वे अपने पैरों में चिपके हुए उन पराकड़ों को फैला देते हैं। फलों का चमकदार मीठा गूदा पक्षियों और जन्दूं को अपनी तरफ आकर्शित करता है। पक्षियों और जन्दू फलों को खाते हैं और बीजों के प्राकीडन में सहायता करते हैं। इस तरह जन्दू पौधों के अस्तित्व को बनाए रखने में और उनके फलने फूलने में सहायता करते हैं। वन तथा वन समस्टियां क्या आपने इन लोगों को देखा है जी हाँ ये आदिवासी हैं आदिवासी लोग पेड़ों की पत्तियों और फलों को एक अत्रित करते हैं आदिवासी वन्ने पदार्थों जैसे गूंद, काईक पौधे, आउशदी वाले पौधे और शहद आधी द्वारा अपनी जीवी का कमाते हैं वे वनों में पाई जाने वाले विभन प्रकारों के पौधों से अपना भोजन और आउशदियां प्राप्त करते हैं आदिवासी कुछ पेड़ों जैसे बर्गद और पीपल की पूझा करते हैं पेड़ों के प्रती ये आधर पेड़ों के सन्रक्षण में सहायता करता है वनों का महत्व शाम वन की हर्याली को देखकर अति उस सहायत है वनों से हमारे जीवन को адनेक लाब मिलते हैं आओ, इन में से कुछ लाबों के बारे में जानते हैं वन आकसिजन को निकाल कर वायो को शुद्द बनाते हैं और शदि वन में पाय जाने वाले अनेक पौधे और शदियों के सुरोथ हैं उनके लगभग सभी भागों जैसे जड़ों, छाल और पत्तियों का और शदिये मूल है। जल वन बारिश के जल के बहाओ को कम करके और उसे च्छान कर जल की गुणवत्ता को सुधारते हैं। वे जल विभाजिकों की भी रक्षा करते हैं। लकडियां फरनीचर, जहाज और घर बनाने के लिए हम वनों से लकडियां प्राप्त करते हैं। भोजन के उत्पाद वनों से हम विभिन गिस्म के फल और शहत प्राप्त करते हैं। छाया चारों तरफ की वायू और भूमी को ठंड़ा करके वनों के पेड़ों की छाया प्रिथवी के ताप को कम करके इसे ठंड़ा रखने में सहायता करती है। ठंड़क वाशपी करण और वाशपोस सर्जन के दौरान वन सौरूशमा को अफशोशित करने में सहायता करते हैं कारबन डायोकसाइट का स्थर ये कारबन डायोकसाइट के स्थर को बनाए रखते हैं और इस प्रकार से पौधों की वृध्धी को बढ़ाते हैं ये स्थानिय जलवायो को बनाए रखने में सहायता करते हैं और इस प्रकार से जलवायो में होने वाले बदलाव से भी लड़ने में सहायता करते हैं आओ खेलें चितर को उठा कर सही कथन के नीचे दिए गये बाकस में रखें वनों का कटाव जब शाम, राम और उनके चाचा जी वन के दूसरे छोर पर पहुँचे तो उन्होंने देखा कि कुछ लोग पेड़ों को काट रहे थे आप पेड़ों को क्यूं काट रहे हैं? हम इस जमीन पर चावा लुगाएंगे चाचा जी ने शाम और राम को बताया कि बढ़ती हुई जन्संख्या और अनाच की बढ़ती हुई डिमांड के कारण वन उपजाओ जमीन में परिवर्तित होते जा रहे हैं वनों के क्रिशी वाली भूमी में परिवर्तित होने के कारण ही अधिक वन कटाव हो रहा है लकडियों की प्राप्ति के लिए पेड़ों की अनगिनत कटाई से वनों का अधिक ख्षय होता है वनों के कटाव के कारण लाखों प्रजातियों के वास स्थानों का खोना सबसे भयंकर दुश परिणाम है वनों के कटाव से जलवायू में भी पदलावाता है क्यूंकि पेड ग्रीन हाउस गैसं को अफशोशित करते हैं वनों के कटने के परिणाम सरूप ग्लोबल वामिंग पढ़ती है हमें ये जान लेना चाहिए कि हम पेड़ों के बिना जीवित नहीं रह सकते हैं वन की सुरक्षा हमें वनों की सुरक्षा करने चाहिए वनों की सुरक्षा के लिए सबसे पहला कदम ये है कि क्रिशी करने या रहने के लिए जमीन की प्राप्ती के लिए अधिक संख्या में वनों के काटने को रोकना चाहिए ये भी आवशक है कि वन्ने जन्तों की खाल उनके सिंग या दातों के लिए उन्हें मारना या उनका अवैद शिकार नहीं करना चाहिए वन्ने जीवों के मारने के विर्थ सरकार द्वारा लागू किये गए गानून तथा नियमों का सकती से पालन करना चाहिए संदक्षित वन्क्षित्र वन्ने जीव अभ्यारने कहलाता है प्रोजेक्ट टाइगर अचानक राम ने एक बोट दिखा जिस पर लिखा था बाग को बचाएं वो अपने चाचा जी से पूछता है चाचा जी इस बोट पर बाग को बचाएं क्यों लिखा है? बेटा, प्राचीन समय से लोग जन्तूओं की खाल, उनकी हड्डियों और उनके पंजों के लिए उनका अवैद शिकार करते आए हैं वे लोग इस बात की चिंता नहीं करते कि से जीवन की विविदता पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसके परिणाम सरूप प्रित्वी से हम लोग अनेक प्रजादियों को हमेशा के लिए खो चुके हैं भारतिये बाग भी इनमें से एक है भारतिये सरकार बागों को बचाने के लिए गदम उठा चुकी है उसे ही प्रोजेक्ट टाइकर का नाम दिया गया है इस प्रोजेक्ट में सरकार उन वनों की देखभाल करती है जिन वनों में बाग रहते हैं ये वन बाग अभ्यारण कहलाते हैं इन वनों में बागों को मारना और पेड़ों को काटना एक दंड निये अपराद है हमने क्या चर्चा की? पौधे जन्तुओं को भोजन, आश्रय और ऑक्सीजन देते हैं जन्तु पौधों को कारबन डायोकसाइड देते हैं जिसकी साहता से पौधे अपना भोजन बनाते हैं पक्षी और जन्तु पौधों के बीजों के प्राकिर्ण में साहता करते हैं आदिवासी वन्ने पदार्थों जैसे गूंद, काइक पौधे, आउशदी वाले पौधे और शहद आदी द्वारा अपनी जीवकास कमाते हैं अनेक वन्ने पौधों की जड़ें छाल और पत्तियां आउशदीयों के स्रोत हैं फरनीचर, जहाज और घर बनाने के लिए वन्नों से हम लकडियां प्राप्त करते हैं वन्नों से हम विभिन किस्म के फल और शहद प्राप्त करते हैं वन्स और उश्मा को अफशोशित करने में सहायता करते हैं हम वन्नों को निम्न प्रकार से बचा सकते हैं उपजाओ भूमी को विक्सित करने या रहने के लिए पेड़ों की अंदा धुंद कटाई को रोखना चाहिए। वन ने जंतुओं को उनकी खाल, सींगों या दातों के लिए उन्हें मारना या उनका अवैद शिकार नहीं करना चाहिए। प्रोजेक्ट टाइगर के अंतरगत जिन वनों में बाग रहते हैं, सरकार उन वनों की देख भाल करती है।